एक फॉर्मूला और देखते हैं, दैट इज से tan A, tan A plus B का फॉर्मूला हम पढ़ चुके हैं, टेन ए माइनस बी का हम फॉर्मूला पढ़ चुके हैं। अगर टेन के अंदर एक से ज़्यादा एंगल हो तो उसके लिए भी एक फॉर्मूला है और जिसको हम आसानी से याद भी रख सकते हैं। जैसे मान लिया अगर if you are having tan A plus B plus C plus D plus and so on, कितने भी एंगल हों, ये ठीक है। फॉर्मूला लिखने का तरीका क्या है, जैसे nothing but S one minus S three plus S five minus S seven plus and so on whole divided by one minus S two plus S four minus S six plus and so on. ये ठीक है। S one S two S three क्या है वो अभी हम एक्सप्लेन कर रहे हैं, बट तुम तो ऐसे याद रखो कि ऊपर जो है वो एस के जो लोअर सबस्क्रिप्ट हैं वो सब ऑड नंबर हैं, one three five seven and alternate plus minus sign है। नीचे वन से शुरू हो रहा है और ऑल्टरनेट प्लस माइनस साइन इसमें भी है और इसमें केवल इवन नंबर्स है। ये ठीक है, ये फॉर्मूला है। तो ये तो फॉर्मूला याद रखना बहुत आसान है इस फॉर्म में कि अगर मैं बोलूँ कि एस सेवन के बाद क्या आएगा तो ऑफकोर्स एस नाइन आएगा, ऑल्टरनेट प्लस माइनस साइन आएगा। अब एस वन क्या है वो हम डिफाइन करें, this is sum of tangents, tangents मतलब टेन, टेंजेंट्स ऑफ एंगल्स, जैसे साइन कॉस टेन, वैसे टेंजेंट्स ऑफ एंगल का मतलब है टेन ऑफ एंगल। तो अगर एंगल ए बी सी है तो we are talking about tan A tan B tan C. Sum of tangents of angle taken one at a time. ठीक है, उसका मतलब क्या है, दिस इज नथिंग बट पहले एंगल का टेन लिया टेन ए, फिर दूसरे एंगल का टेन लिया टेन बी, फिर तीसरे एंगल का टेन लिया टेन सी, और ऐसे लेके इनको जोड़ लिया। ये ठीक है, sum of tangents of the angle केवल इतना ही बोल सकते हैं। Taken one at a time का मतलब क्या है कि एक एक टेन लेके जोड़ा। Taken one at a time ना भी बोले तो भी चलेगा, ठीक है। वो taken one at a time क्यों बोला है, क्योंकि आगे जरूरत पड़ेगी, ये ठीक है। तो सेम फॉर्मेट में रखना चाहते हैं इसलिए। तो tan A plus tan B plus tan C, ऐसे जितने भी एंगल हैं उनके, अगर मान लिया चार एंगल हैं तो tan A plus tan B plus tan C plus tan D, ये हो जाएगा एस वन। अगर तीन एंगल हैं तो एस वन का मतलब क्या होगा, केवल tan A plus tan B plus tan C, बस। दो ही एंगल हैं तो it will be tan A plus tan B. तो फिर ऐसे ही एस टू क्या हो जाएगा, S two is nothing but sum of, sum of product of, ये ठीक है, tangents of angles taken two at a time.
Two at a time. इसका मतलब क्या है कि इस बार दो दो टेन लेके मल्टीप्लाई किया, फिर उनको जोड़ लिया। तो जैसे दो दो टेन का मतलब क्या है, से ए और बी लिया तो टी का मतलब क्या है, टेन लिखा हुआ है, तो ये टेन ए लिखा हुआ है। ऐसे ही टेन बी, दो टेन हो गए। तो ऐसे ही हमने ए के साथ बी लिया, फिर ए के साथ सी लिया, ऐसे करके जितने भी टर्म बन गए, फिर tan A tan D plus and so on, जितने भी टर्म बन गए वो सब ले लिए। उसके बाद जब सारे एंगल ख़त्म हो गए तो फिर हमने बी के साथ सी लिया। अब बी से शुरू हो गए, बी के साथ ए नहीं लिया क्योंकि वो तो यहाँ पे पहले आ चुका है, ये ठीक है। तो ए से ए के साथ बी लिया, ए के साथ सी लिया, ए के साथ डी लिया एंड सो ऑन, लास्ट तक जितने भी एंगल हैं। फिर जब ए कंप्लीट हो गया तो फिर बी के पास आए, फिर बी के साथ सी लिया, बी के साथ डी लिया एंड सो ऑन। फिर ये कितना लिखा है, टी बी का मतलब क्या है, टेन बी लिखा हुआ है, into tan C plus and so on. जब बी खत्म हो जाए तो फिर सी के साथ शुरू हो गए, tan C into tan D plus and so on, ऐसे करके जितने भी टर्म आ जाए, मतलब दो दो एंगल के टेन एक साथ लिखे, मतलब tan alpha tan beta plus tan alpha tan gamma, जितने भी टर्म्स ऐसे बन सकते हैं वो सारे बना के जोड़ लिए। तो उसको हम क्या बोलेंगे, एस टू। एस वन का मतलब क्या है कि एक एक टेन लेके जोड़ लिया सिंपली। एस टू का मतलब क्या है कि दो दो टेन लेके जितने भी टर्म्स बन जाएंगे सब बना के जोड़ लिए। सिमिलरली अब तो समझ में आ गया होगा एस थ्री क्या हो जाएगा, this is sum of product of, ये ठीक है, tangents of angles taken three at a time, ठीक है। तो वो एस थ्री हो गया। एस थ्री का मतलब क्या है, तीन तीन एंगल ले लिए। तो जैसे हमने एक टर्म ले लिया tan A tan B tan C, ये एक टर्म हो गया, plus tan A tan B tan D, ये दूसरा टर्म हो गया, प्लस एंड सो ऑन। ठीक है, जितने भी तीन तीन टर्म बन सकते हैं सब बना के जोड़ दिया और जो सम आया उसको एस थ्री बोला। तो अब ये समझ में आ रहा होगा कि अगर मान लिया यहाँ पे अगर मैं एस वन लिखूँ इस फॉर्मूले में तो बहुत बड़ा टर्म आ जाएगा, एस थ्री लिखे तो और बड़ा टर्म आ जाएगा एंड सो ऑन। तो ये जो हमने ऊपर लिखा है S one, S three, S five, S seven, ये कहाँ तक लिखेंगे, जहाँ तक टर्म डिफाइन हो रहा है। इसका मतलब क्या है कि अगर तीन एंगल है हमारे पास, say if you are having three angles, then S three तक डिफाइन होगा। उसका मतलब क्या है, न्यूमरेटर में तो केवल S one minus S three आएगा, क्योंकि पाँच एस फाइव तो डिफाइन ही नहीं होगा जब पांच एंगल ही नहीं है तो, और नीचे केवल वन माइनस एस टू आएगा। अगर हमारे पास चार एंगल है तो ऊपर S one minus S three आएगा बस, और डिनोमिनेटर में one minus S two plus S four आएगा, एस फोर तक आएगा, ठीक है। <clears throat> बस I hope ये फॉर्मूला याद हो गया होगा। फॉर्मूला याद रखना मेरे ख्याल से बहुत ईजी है।
और इसका आगे के चैप्टर्स में कहीं कहीं हम यूज़ करेंगे और स्पेशली ट्राइंगल के टर्म्स में हम यूज़ करेंगे। ट्राइंगल में क्या होता है, ट्राइंगल में तीन एंगल होते हैं, तो तीन एंगल के लिए हमने अलग से लिख लिया। चलो as a special case, <coughs> sorry, for three angles A B and C, ठीक है, तो tan A plus B plus C क्या होगा, अगर तीन एंगल है तो उसका मतलब क्या है, एस थ्री तक डिफाइन होगा। तो ऊपर तो क्या लिखेगा, S one minus S three, S five आएगा ही नहीं क्योंकि तीन एंगल है, whole divided by one minus S two plus S four भी नहीं आएगा क्योंकि तीन ही एंगल है, केवल इतना आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे एस वन क्या हो जाएगा, एस वन हो जाएगा कि तीनों एंगल के टेन लेके जोड़ लिया, तो that will be tan A plus tan B plus tan C, ये हो गया एस वन। ठीक है, तीन ही एंगल है। फिर माइनस ऐसे लिखने से तो ये लिखा गया, अब फिर आगे क्या है, एस थ्री। एस थ्री मतलब तीन तीन एंगल के टेन लेके मल्टीप्लाई कर दिए और ऐसे सारे टर्म्स को जोड़ लिया, ये ठीक है, जैसे sum of product of the tangents of the angle taken three at a time. अब इसमें तो केवल तीन ही एंगल है, तो मतलब पहली बार में तीनों एंगल आ जाएँगे और कोई बचेगा ही नहीं। तो उसका मतलब क्या है, एस थ्री में केवल एक ही टर्म आएगा, that is tan A into tan B into tan C, बस यही एस थ्री है क्योंकि और कोई एंगल ही नहीं है। तो तीन अगर हमने टर्म लिए तो एक ही टर्म बन पाएगा। अगर मान लिया चार एंगल होते ए बी सी डी, तो, तो फिर क्या आता है, एक बार आता है टेन, तो फिर एस थ्री के अंदर क्या आता है, एक बार आता है tan A tan B tan C plus tan A tan B tan D, फिर plus tan A tan C tan D plus tan B tan C tan D, इतने टर्म आते, ये ठीक है। यहाँ पे तो तीन ही एंगल है तो एक ही टर्म आएगा, होल डिवाइडेड बाई, ये तो न्यूमरेटर लिखा गया, होल डिवाइडेड बाई, अब डिनोमिनेटर में आ गए, डिनोमिनेटर में क्या आ गया, वन माइनस एस टू, ठीक है। तो एस टू का मतलब क्या है कि दो दो टेन लेके जोड़ लिए, तो मान लिया पहले हम ए और बी लिया तो टेन ए टेन बी, ठीक है, फिर प्लस, फिर मान लिया हमने बी और सी लिया, टेन बी टेन सी, फिर plus tan C tan A, total तीन ही टर्म आएँगे, एक बार ए छूट गया, एक बार बी छूट गया, एक बार सी छूट गया, तो ये एस टू लिखा गया। दिस इज नथिंग बट, इसको हम एस टू से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो रिप्रेजेंट इसलिए करें कि बार बार इतना बड़ा फॉर्मूला ना लिखना पड़े, और अगर एक बार लॉजिक समझ में आ गया है तो फॉर्मूले को इस फॉर्म में याद रखना इज़ वेरी इजी।
ठीक है so this is our tan A plus tan B plus tan C वाला फॉर्मूला और अगर तुम लिखना चाहो सिग्मा विग्मा के फॉर्म में तो this can also be written as tan A plus B plus C is equals to ये जो लिखा है, ये ठीक है this is nothing but S one उसको हम ऐसे लिख सकते हैं sigma tan A sigma tan A का मतलब क्या है कि टेन ए जैसे जितने टर्म है, लिख के जोड़ लिया। तो यहाँ पे तो तीन एंगल है तो टेन ए टाइप तीन टर्म आएगा tan A tan B tan C तो उनको लिख के जोड़ लिया। फिर माइनस फिर यहाँ पे क्या आया tan A into tan B into tan C मतलब प्रोडक्ट ऑफ़ द टर्म तो that can be written as pi tan A pi का मतलब ये ये जो साइन है, ये प्रोडक्ट का साइन होता है, ये पता होगा। पहले भी हमने डिस्कस किया हुआ है। ठीक है? हम्म तो ये हो गया एस थ्री हमारा tan A tan B tan C whole divided by one minus S two अब एस टू को हम ऐसे ले सकते हैं sigma tan A tan B मतलब tan A tan B type जितने टर्म दिखाई दें सबको लिख के जोड़ लिया। तो इसी को कॉम्पैक्ट फॉर्म में लिखने का ये तरीका होगा। ठीक है I hope this should be clear.